नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं urja global स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर थ्री आवर चार्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो लगभग साइडवेज की तरह बिहेव करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। काफ़ी समय से कोई बड़ी तेज़ी स्टॉक ने बनाकर नहीं दिखाई। देखिए सेवन रुपीज़ एट्टी फाइव पैसे पर अभी ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल है करीबन नाइन रुपीज़ फिफ्टीन पैसे का। देखिए जब तक इस रेजिस्टेंस लेवल को स्टॉक ब्रेक नहीं करता कोई भी बड़ा ब्रेकआउट हमें देखने को नहीं मिलने वाला। जैसे ही इस रेजिस्टेंस लेवल को स्टॉक ब्रेक करेगा एक शानदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। तब तक वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनानी है, कोई भी स्विंग ट्रेड यहाँ पर नहीं लेना है। देखिए नीचे की तरफ एक सपोर्ट लेवल है, ये सपोर्ट लेवल है करीबन सिक्स रुपीज़ फाइव पैसे का। इस सपोर्ट लेवल का भी आपको ध्यान रखना है। तो यही स्ट्रेटजी अपनानी है urja global में। अगर पहले से ही आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक शामिल है होल्ड रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर फ्रेश बाइंग को अवॉइड करें। जैसे ही खरीदारी का मौका बनता है हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है urja global में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।